दोस्तों, जितनी ज़्यादा एक्साइटमेंट टॉबी मैगवायर और एंड्रू गारफील्ड के स्पाइडरमैन को देखने के लिए है, उतनी ज़्यादा एक्साइटमेंट माइल्स मोरालेस के स्पाइडरमैन को देखने के लिए। अब तो ये कंफर्म हो गया है कि इसकी कास्टिंग हो गई है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे इससे रिलेटेड एक और हिंट आई है जो कि हम लोग को माइल्स मोरालेस की स्टोरी आगे बताती है कि स्पाइडरमैन 3 में वो कैसे आएगा। दोस्तों, क्या हम लोग को एक स्पाइडरमैन की डेथ भी देखने को मिलेगी? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ऑल टुगेदर तीन स्पाइडरमैन है, तो माइल्स मोरालेस के स्पाइडरमैन के यूनिवर्स में एक स्पाइडरमैन की डेथ होती है, तब वो जाके स्पाइडरमैन का मेंटल संभालता है। सब हम लोग डिस्कस करेंगे और thor love and thunder से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट भी जानेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए कि आप माइल्स मोरालेस के स्पाइडरमैन को Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में देखना चाहते हैं कि सोनी यूनिवर्स में। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। यहाँ पे एक ऑडिशन क्लिप सामने आई है जो कि ये बताती है कि माइल्स मोरालेस का ऑडिशन कैसे हो रहा है। यहाँ पे दो सीन भी नजर आ रहे हैं। अगर हम लोग बात करें पहले सीन की तो उसमें दिखाया गया कि माइल्स अपने रास्ते जा रहा है, लेकिन वो एक स्पाइडरमैन का ड्रेस पहना है। उसके बाद उसे पुलिस रोक लेती है और बोलती है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो वो बोलता है कि मैं अपने काम से बाहर जा रहा हूँ। फिर बोलता है तुमने स्पाइडरमैन का ड्रेस क्यों पहना है? फिर माइल्स बोलता है स्पाइडरमैन मेरा हीरो इसलिए मैंने ऐसा पहना है। तो पुलिस बोलता है नहीं, तुम्हें स्पाइडरमैन का ड्रेस नहीं पहनना चाहिए, वो एक क्रिमिनल है, हीरो नहीं है। तो इस पर माइल्स काफी ज्यादा परेशान हो जाता है। उसके बाद वहां से चला जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे पुलिस स्पाइडरमैन को क्रिमिनल बता रही है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, क्या माइल्स Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में है या फिर किसी ऑल्टरनेट रियलिटी में भी स्पाइडरमैन वहां पे क्रिमिनल है? अब यहाँ पे दो सिनेरियो आते हैं। अगर वो Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में है तो यानी कि टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन क्रिमिनल है, लेकिन अगर वो सोनी की यूनिवर्स में है तो हो सकता है मॉर्बियस ट्रेलर में जो स्पाइडरमैन का हम लोग को रेफरेंस मिला था जहां पे लिखा था वो एक क्रिमिनल है, फिर उस यूनिवर्स में बिलोंग करता है। यानी दोस्तों माइल्स का स्पाइडरमैन मॉर्बियस के यूनिवर्स का है और वहां पे वेनम भी है, या फिर कहे एक सेपरेट रियलिटी है जहाँ पे बाद में स्पाइडरमैन की डेथ होती है। क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग अगले ऑडिशन की बात करें तो उसमें ये दिखाया गया कि माइल्स अपने फादर से बात कर रहा है। फिर यहाँ पे एक न्यूज दिखाई जाती है जहाँ पे ये बताया जाता है कि स्पाइडरमैन की डेथ हो गई है। अब दोस्तों ये काफी शॉकिंग बात है, क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स की तो टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन की डेथ हो जाएगी तो बहुत दिक्कत हो सकती है, क्योंकि वो फैन फेवरेट हो गया है। एक बार तो पहले ही वो थैनोस के स्नैप का शिकार हो गया था, तो फिर स्पाइडरमैन 3 में उसका एंड होना नहीं चाहिए, क्योंकि दोस्तों अभी हम लोग को टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन की आगे भी जरूरत पड़ेगी, जैसे कि avengers 5 मूवी में। चलिए बात कर लेते हैं कुछ और पॉसिबिलिटी की। यहाँ पे दोस्तों हो सकता है माइल्स का स्पाइडरमैन दो स्पाइडरमैन के यूनिवर्स में बिलोंग करता हो। अगर हम लोग पहले यूनिवर्स की बात करें तो है टॉबी मैगवायर का स्पाइडरमैन यूनिवर्स। वहां पे हो सकता है हम लोग एंड में क्या देखे थे, एंड में हैरी ऑसबॉर्न की डेथ हो जाती है, फिर टॉबी मैगवायर हो सकता है अपने शहर को बचा रहा होगा, बाद में माइल्स मोरालेस भी आ जाता है, लेकिन बाद में उस यूनिवर्स में टॉबी मैगवायर के स्पाइडरमैन की डेथ हो जाती है किसी विलन के हाथों। लेकिन ये विलन कौन है अब तक रिवील नहीं हुआ, क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग कॉमिक बुक पढ़ें या फिर क्या एनिमेटेड सीरीज देखें तो यहाँ पे उस स्पाइडरमैन को किंग पिन ने मारा था। यहाँ पे दोस्तों एक और रियलिटी ऐसी भी है जहाँ पे उस पर्टिकुलर स्पाइडरमैन को ग्रीन गॉब्लिन ने भी खत्म किया है। यानी दोस्तों स्पाइडरमैन दो मेजर लोगों के हाथों मारा गया, या तो किंग पिन या तो ग्रीन गॉब्लिन। अगर हम लोग बात करें टॉमी मैगवायर के यूनिवर्स की, तो ग्रीन गॉब्लिन तो पार्ट वन में चला गया था और किंग पिन उस यूनिवर्स में आया है कि नहीं ये अभी कंफर्म नहीं है। लेकिन अगर हम लोग बात करें एंड्रू गारफील्ड के स्पाइडरमैन यूनिवर्स की, तो हो सकता है वहाँ पे ग्रीन गॉब्लिन हैरी ऑसबॉर्न के रूप में अभी भी हो और उसने हो सकता है एंड्रू गारफील्ड के स्पाइडरमैन को खत्म कर दिया हो, फिर उस यूनिवर्स से माइल्स का स्पाइडरमैन marvel के यूनिवर्स में आया हो। या फिर दोस्तों हो सकता है एंड्रू गारफील्ड के स्पाइडरमैन को ग्रीन गॉब्लिन नहीं बल्कि इलेक्ट्रो ने खत्म किया हो, क्योंकि वो और इवॉल्व हो गया हो। बाद में माइल्स का पीछा करते हुए वो उस यूनिवर्स में आ गया जिस यूनिवर्स में टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन है। या दोस्तों एक यूनिक ऑप्शन की बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग को पता है कि स्पाइडरमैन की आइडेंटिटी रिवील हो गई है, तो स्पाइडरमैन डॉक्टर स्ट्रेंज की हेल्प मांगता है। तो डॉक्टर स्ट्रेंज उसको बोलते हैं कि तुम मल्टीवर्स में चले जाओ कुछ समय तक के लिए, जिसमें टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन एंड्रू गारफील्ड के यूनिवर्स में जाता है। फिर वहां पे उसकी मुलाकात होती है माइल्स से, फिर वहां पे माइल्स को वो अपने यूनिवर्स में ले जाता है और उसी का पीछा करते हुए इलेक्ट्रो आ जाता है। उसके बाद दोस्तों अगर माइल्स marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में दिखाया जाता है तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन का एंड नहीं कर सकते। यहाँ पे दोस्तों हम लोग को डॉक्टर स्ट्रेंज की जरूरत पड़ेगी। हो सकता है डॉक्टर स्ट्रेंज उस समय के लिए स्पाइडरमैन को मैजिकली डेड कर दे और ये बता दे कि स्पाइडरमैन खत्म हो चुका है। और यहाँ पे फिर एक ऐसी न्यूज आ जाए जिसकी वजह से माइल्स मोरालेस को marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में स्पाइडरमैन का मेंटल लेना पड़े। अब यहाँ पे दोस्तों ऐसा क्यों हो रहा है, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे पीटर पार्कर की आइडेंटिटी भी रिवील हुई है, तो यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज कुछ समय के लिए पीटर पार्कर को एंड कर सकते हैं, लेकिन रियलिटी में स्पाइडरमैन अभी भी जिंदा होगा और निक फ्यूरी के साथ स्पेस में काम कर रहा होगा और बाद में करंट marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में कुछ समय के लिए माइल्स मोरालेस हम लोग को दिखाई देगा। वैसे दोस्तों ऐसा कोई चाहेगा नहीं, क्योंकि दोस्तों लोग मेन स्पाइडरमैन को देखना चाहते हैं। हाँ, माइल्स मोरालेस का स्पाइडरमैन भी बहुत अच्छा है, लेकिन दोनों टीम वर्क करें तो ज्यादा अच्छा लगेगा। वैसे दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप कौन सा ऑप्शन पसंद करते हैं? क्या आप चाहते हैं कि माइल्स मोरालेस की ऑल्टरनेट स्पाइडरमैन की डेथ हो जाए या फिर टॉबी मैगवायर, एंड्रू गारफील्ड, फिर टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन की स्टोरी कवर की जाए? बहुत लोग का ये भी मानना है कि माइल्स मोरालेस के स्पाइडरमैन की तभी एंट्री होगी जब पोस्ट क्रेडिट सीन आएगा, क्योंकि दोस्तों ये मूवी स्पाइडरमैन 3 है ना कि स्पाइडरवर्स मूवी, और वो मूवी आने में अभी काफी टाइम है, इसलिए दोस्तों स्पाइडरमैन 3 में सिर्फ टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन के ऊपर ज्यादा फोकस किया जाएगा और विलन में बहुत सारे विलन रहेंगे, लेकिन उसमें से इलेक्ट्रो और Kraven the Hunter main villain के रूप में सामने आ सकते हैं। इन सब के अलावा दोस्तों एक बात और है, यहाँ पे दोस्तों अगर मल्टीवर्स यूज हो रहा है तो यहाँ पे सोनी पिक्चर्स चाहे तो टॉमी मैगवायर की स्पाइडरमैन 4 और एंड्रू गारफील्ड की द अमेजिंग स्पाइडरमैन 3 अलग से डिजाइन कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मान लीजिए दोनों स्पाइडरमैन आते हैं मेन यूनिवर्स में, उसके बाद इनकी आगे स्टोरी क्या होगी? स्पाइडरवर्स के बाद इनका कोई रोल होगा कि नहीं? तो यहाँ पे सोनी चाहे तो ऐसा कर सकता है कि स्पाइडरमैन फोर दिखा सकता है हम लोग को। हम लोग टॉमी मैगवायर के स्पाइडरमैन की आगे की लाइफ समझेंगे कि उसके बाद वो क्या हुआ, कौन से विलन से फाइट किया। उसके बाद सबसे important movie the amazing Spiderman three जिसका फैंस वेट कर रहे थे, उस मूवी में क्या हुआ? तो दोस्तों ये सब मूवी भी दिखाई जा सकती है, जिसमें हम लोग को आगे दिखाया जाएगा कि इलेक्ट्रो के बाद और कौन से विलन थे जिसका एंड्रू गारफील्ड स्पाइडरमैन सामना किया। क्योंकि वहाँ पे हम लोग देखे पोस्ट क्रेडिट सीन में तो डॉक्टर ऑक्टो ऑक्टेवियस भी थे, फिर राइनो भी आ गया था मूवी के एंड में। तो यहाँ पे हो सकता है उस यूनिवर्स में तो अलग सुपर विलन की टीम बन रही हो। इसी के साथ दोस्तों बात करते हैं अपने अगले अपडेट की, जो कि रिलेटेड है thor love and thunder movie से। यहाँ पे दोस्तों क्रिस हेम्सवर्थ का कहना है कि इस मूवी की फिल्मिंग स्टार्ट हो जाएगी जनवरी 2021 में और ये मूवी के लिए वो काफी ज्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि दोस्तों हम लोग ने देखा है, यहाँ बात करें हम लोग थॉर वन की, एवेंजर्स की, थॉर द डार्क वर्ल्ड की, उसके बाद Avengers Age of Ultron, Thor Ragnarok, Avengers Infinity War और एंड गेम। हम लोग को थॉर हमेशा अलग वर्जन में दिखाई दिया है, खासकर एवेंजर्स एंड गेम में दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों, यहाँ thor love and thunder में थॉर को लुक कम्प्लीटली चेंज होने वाला है। हो सकता है मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग को फैट थॉर दिखाई दे, लेकिन मूवी के बीच में हम लोग को फाइनली फिट थॉर भी दिखाई दे सकता है। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग थॉर फोर के स्क्रिप्ट के बारे में बात करें तो अब ये पूरी तरह कंप्लीट नहीं हुई है। दोस्तों दिसंबर के एंड तक ये स्क्रिप्ट हम लोग को कंप्लीट होती हुई नजर आ रही है। अपडेट की बात करें वो रिलेटेड है एक डिफरेंट सीन से, जो कि है एवेंजर्स एंड गेम मूवी की। आप लोग को याद होगा जब टाइम ट्रेवल की टेस्टिंग हो रही थी तो सबसे पहले हॉकाई गया था, फिर वो पास्ट में चला जाता है और अपने घर जाता है। बाद में घर से वो लफ्ज लाता है जो कि ये प्रूव करता है कि टाइम ट्रेवल एक्चुअली में पॉसिबल है और समय में जाके सामान को ले आया जा सकता है। इससे एवेंजर्स इन्फिनिटी स्टोन्स को लाते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक इससे भी इंटरेस्टिंग स्टोरी लाइन आने वाली थी जो कि ये बताती कि हॉकाई चला जाता है एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन के समय में और वहां से क्विक सिल्वर को ले आता है। तो इस तरह क्विक सिल्वर की वापसी होती है एवेंजर्स एंड गेम में। यानी दोस्तों ऑल्टरनेट टाइमलाइन का एक सुपर हीरो करंट टाइमलाइन में आ जाता है। और दोस्तों ऐसा क्यों नहीं हुआ इस मूवी में? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, हो सकता है क्विक सिल्वर वापस आ जाए, लेकिन वो एवेंजर्स एंड गेम में नहीं हुआ तो हो जाएगा वो वांडा विजन टीवी सीरीज में। यहाँ पे वांडा मैक्सिमॉफ अपनी रियलिटी से अगर विजन को क्रिएट कर सकती है तो बाकी मेंबर्स को भी क्रिएट कर सकती है, जैसे कि क्विक सिल्वर। काश वो टोनी स्टार्क को भी क्रिएट कर देती तो कितना ज्यादा अच्छा होता है, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। इन सब के अलावा दोस्तों कॉमिक बुक रिलेटेड अपडेट के बारे में बात करते हैं जो आप लोग को बहुत पसंद आएगा। यहाँ पे दोस्तों हम लोग को लगता है कि वुल्वरिन के पास तो बहुत अच्छा हीलिंग फैक्टर है, लेकिन क्या उसके पास कोई कमजोरी है? क्या वुल्वरिन के एडमेंटम क्लॉस को हराया जा सकता है? वैसे अब हमेशा कंपेरिजन हुआ है कि कौन ज्यादा बेटर है, वाइब्रेनियम कि एडमेंटियम। बहुत लोग का ये मानना है कि एडमेंटियम ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और बहुत लोग का ये भी कहना है कि एडमेंटियम क्लॉ को या फिर क्या एडमेंटियम मेटल को वाइब्रेनियम और बाकी मेटल के साथ मिला के बनाया गया, इसलिए वो काफी ज्यादा स्ट्रांग हो गया है। लेकिन अभी तक ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं है। पर यहाँ पे दोस्तों कॉमिक बुक में एक ऐसा मेटल रिवील हुआ है जो कि वुल्वरिन के एडमेंटम मेटल को हरा सकता है या फिर कहे उसे कमजोर कर सकता है, उसे ब्रेक डाउन कर सकता है। हम लोग जानते हैं कैसे। यहाँ पर दोस्तों हम लोग वकांडियन वाइब्रेनियम को जानते हैं। अब यहाँ पर अगर हम लोग ब्लैक पैंथर मूवी देखें तो हम लोग वाइब्रेनियम की हिस्ट्री कैसे पता चलती है। एक एस्ट्रॉइड आया था, वो जाके अफ्रीका में गिरा और वो था वाइब्रेनियम मेटल। लेकिन आप लोग को पता है उस वाइब्रेनियम का एक और पार्ट अंटार्कटिका में जाके गिर गया था और वो कहलाया अंटार्कटिक वाइब्रेनियम। अब यहाँ पर दोस्तों वकांडियन वाइब्रेनियम और अंटार्कटिक वाइब्रेनियम में काफी ज्यादा डिफरेंस है। जैसे कि जो वकांडा का वाइब्रेनियम है वो चीजों को ऑब्जॉर्ब करता है, वैसे ही अंटार्कटिक वाइब्रेनियम सिर्फ एनर्जी को एमिट करता है। यानी अंटार्कटिक वाइब्रेनियम का यूज करके वुल्वरिन के क्लॉ पे अटैक किया जाए तो उसका मेटल कमजोर हो सकता है और यहाँ तक उसके क्लॉ भी ब्रेक हो सकते हैं। अब पता नहीं ऐसा marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में दिखाया जाएगा कि नहीं, लेकिन अगर आप लोग कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो यहाँ पे ऐसा वाइब्रेनियम एग्जिस्ट हुआ है। तो यहाँ पे काश ऐसा कुछ हम लोग को दिखाया जाए सिनेमैटिक यूनिवर्स में, जिससे हम लोग को दो टाइप के नए मेटल देखने को मिल जाए। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट रिलेटेड थी माइल्स मोरालेस के स्पाइडरमैन से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसी unique super hero content enjoy करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। Thank you for watching.